हेलो दोस्तों, AZ electrical works YouTube channel में आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, हम लोगों का जो फ्रिज होता है यानी कि refrigerator होता है, refrigerator कोई दो प्रकार का होता है, एक होता है सिंगल डोर और एक होता है डबल डोर। तो दोस्तों, हम लोगों का जो फ्रिज है, फ्रिज में आप काम करते हैं, आप टेक्नीशियन हैं, तो आपका दो प्रकार फॉल्ट के बारे में पता होना ज़रूरी है। दोस्तों, एक होता है इसका मैकेनिकल फॉल्ट और एक होता है इसका इलेक्ट्रिकल फॉल्ट, ठीक है। तो दोस्तों, मैकेनिकल फॉल्ट कैसे, देखिए ये जो हम लोगों का फ्रीजर है, ठीक है, देखता है का, काम में जाके आप भी देखे होंगे कि हम लोगों का कोई कोई कस्टमर होता है कि कस्टमर ये जो फ्रीजर है, फ्रीजर में आइस निकालने का टाइम चाकू मार देते हैं और चामच मार देते हैं। हालांकि इसमें लिखा होता है कौन कौन चीज़ का यूज़ करना है, कौन कौन चीज़ का यूज़ नहीं करना है। देखिए यहाँ में लिखा होगा do not use sharp object to remove ice, मतलब कि आइस निकालने के लिए कोई शार्प ऑब्जेक्ट का यूज़ ना करें, जैसे कि चामच हो गया, चाकू हो गया, स्क्रू ड्राइवर हो गया। फिर भी फिर भी नहीं जानते होंगे कस्टमर और इसमें चाकू मार देते हैं तो यहाँ से गैस निकल जाता है, ठीक, तो ठंडा नहीं करता है। उस टाइम हम लोग क्या करते हैं, फ्रीजर को चेंज करके गैस भर देते हैं, ठीक है। तो ये हो गया इसका मैकेनिकल फॉल्ट, ठीक है दोस्तों। और एक मैकेनिकल फॉल्ट बोले तो देखिए इसमें अगर चोकिंग का फॉल्ट आ जाए, ठीक है दोस्तों, चोकिंग हो जाए, एक तरफ ठंडा होता है एक तरफ नहीं ठंडा होता है, तो चोकिंग का फॉल्ट आ जाए तो उस, उस समय हम लोग क्या करते हैं, फ्लैशिंग करके उसको गैस भरते हैं, ठीक है दोस्तों, अच्छे से फ्लैशिंग करके उसको गैस भरते हैं तो प्रॉब्लम खत्म हो जाता है, ठीक है। वो हो गया उसका मैकेनिकल फॉल्ट। और इलेक्ट्रिकल फॉल्ट बोले तो क्या है, जैसे कि रिले ख़राब हो गया, ओवरलोड ख़राब हो गया, थर्मोस्टेट ख़राब हो गया, ठीक है, बल्ब ख़राब हो गया, ठीक है, ये हो गया इसका इलेक्ट्रिकल फॉल्ट। तो दोस्तों इलेक्ट्रिकल फॉल्ट जानने से पहले सबसे पहले आपको इम्पोर्टेंट जानना है कि इसका वायरिंग के बारे में। दोस्तों इसका वायरिंग का बारे में आपको पता होएगा कि इसका वायरिंग कहाँ कहाँ में जाता है, कौन सा कहाँ में फेज जाता है, कहाँ में कहाँ में न्यूट्रल जाता है, तो आपका ये जो इलेक्ट्रिकल फॉल्ट ना समझना बहुत आसान हो जाएगा। तो दोस्तों आज इसी टॉपिक के बारे में बात करेंगे कि हम लोगों का जो single door fridge है, अगर कई जगह में कई जगह में आप जाके देखते हैं कि हम लोगों का जो single door fridge है इसका वायरिंग पूरा शॉर्टेज हो गया, पूरा शॉर्टिंग हो गया, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, इसका नया वायरिंग करेंगे अपनी तरफ से। तो वो किस तरह से करेंगे दोस्तों, तो इसका बारे में पूरा बात करेंगे। आज देखेंगे हम लोगों का जो single door fridge है, single door fridge का वायरिंग किस तरह से किया जाता है दोस्तों, ए टू जेड। आप ये वीडियो देख लेंगे तो आपका कोई प्रॉब्लम नहीं होएगा। और कौन कौन सा कंपोनेंट खराब होने से इलेक्ट्रिकल फॉल्ट आता है वो भी बताऊंगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों हम लोग तो single door fridge का वायरिंग करेंगे, लेकिन दोस्तों single door fridge का वायरिंग करने से पहले आपको ये जानना जरूरी है, जो single door fridge होता है उस single door fridge में अगर होता क्या है, कौन कौन सा कंपोनेंट उसमें रहता है दोस्तों। तो सबसे पहले दोस्तों कंप्रेसर आएगा और कंप्रेसर के बारे में बात कर लेते हैं दोस्तों। Compressor is the heart of the refrigeration and air conditioning system. ये जो हम लोग का कंप्रेसर है ना दोस्तों, कंप्रेसर होता है हम लोग का जो फ्रिज होता है और एसी होता है उसका हार्ट होता है दोस्तों ये कंप्रेसर। और कंप्रेसर का काम क्या होता है दोस्तों, Compressor is the component which is compress the gas from low pressure to high pressure. ये जो हम लोग का कंप्रेसर है, कंप्रेसर क्या करता है, गैस को कंप्रेस करता है, यानी कि चाप देते हैं, लो प्रेशर से चाप देते हैं हाई प्रेशर तक। ठीक है दोस्तों, हम लोगों को पता होगा कंप्रेसर का तीन लाइन रहेगा। देखिए इधर एक लाइन है, इधर दो लाइन है, एक होएगा चार्जिंग लाइन, एक होएगा सक्शन लाइन, एक होएगा डिस्चार्ज लाइन। ठीक है दोस्तों, जब इसका अंदर गैस रहेगा तो ये क्या करेगा, जब कंप्रेसर पिस्टन का सहायता में चाप देगा तो एक गैस क्या करेगा, डिस्चार्ज लाइन के माध्यम से बाहर जाएगा। ठीक है दोस्तों, बाहर जाके कंडेंसर में कंडेंसेशन होकर वो फिर से सक्शन लाइन में, सक्शन लाइन से कंप्रेसर का अंदर आ जाएगा। ये हो गया हम लोग का कंप्रेसर। ठीक है, और क्या क्या रहता है दोस्तों, ये देखिए, और रहता है एक है डोर स्विच। ठीक है दोस्तों, ये डोर स्विच जब हम लोग का डोर, अ, खुला रहेगा तो ये बल्ब ऑटोमेटिकली जलेगा, और जब बंद होएगा तो ये डोर जब बंद करेंगे तो ऑटोमेटिकली लाइट ऑफ हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, एक डोर स्विच, ठीक है, इस तरह से। और रहेगा एक थर्मोस्टेट यानी कि टेम्परेचर कंट्रोलर, ये थर्मोस्टेट सेंसर। ठीक है, और क्या रहेगा, एक रहेगा ओवरलोड प्रोटेक्टर यानी कि ओ एल पी। ठीक है, और क्या रहेगा, एक रहेगा रिले, इसको, इसका नाम है पीटी सीरियल, पीटीसी रिले, इसका पूरा नाम है पॉजिटिव टेम्परेचर कोएफिशिएंट, इसका नाम है रिले। ठीक है, और, और क्या रहेगा, एक बल्ब होल्डर रहेगा। दोस्तों फ्रिज का बल्ब इस तरह से नहीं है, लेकिन वो जो बल्ब है वो 220 में ऑपरेट होने वाला बल्ब है, तो मेरे पास फिलहाल नहीं है, तो ये हम इसको यूज़ करेंगे। आप फ्रिज का बल्ब भी यूज़ करेंगे। ठीक है दोस्तों, एक बल्ब होल्डर रहेगा और बल्ब होल्डर का, अ, बल्ब होल्डर में तो बल्ब लग जाएगा, तो एक बल्ब भी रहेगा, और ये 3 पिन प्लग तो आपका रहेगा। ठीक है दोस्तों, अभी इसका वायरिंग करते हैं। थर्मोस्टेट में देखिए दोस्तों, थर्मोस्टेट में इस तरह दो पिन है। ठीक है, आप थर्मोस्टेट में इस तरह दो पिन दिखेगा, इस तरह दो पिन थर्मोस्टेट में दिखेगा। तो ये थर्मोस्टेट में दो पिन है, तो इस तरह से दो थिम्बल, ये दो थिम्बल लगा हुआ वायर आपको बना लेनी है। ठीक है दोस्तों, बना लिया है। अभी क्या करेंगे, ये जो दो थिम्बल लगा हुआ वायर है ना, ये थिम्बल लगा हुआ वायर को किसी एक में इस तरह से एक में दे देना है। ठीक है, और आपका और एक वायर लेके इसमें दे देना है। इसमें दिखाने के लिए ये वायर छोटा लिया है, लेकिन आपको बड़ा लेना है। ठीक है, इसमें दे, दे देना है। और अभी क्या करने के दोस्तों, देखिए ये जो है ये इसका, अ, रिले है, तो रिले में कितना टर्मिनल है, तो देखिए एक टर्मिनल है, तो इसमें एक थिम्बल दे देंगे। ठीक है दोस्तों, और एक बात बता दें दोस्तों, हम लोगों का जो रिले है, रिले में फेस का कनेक्शन आएगा। ठीक है दोस्तों, तो ये रिले जो है, रिले में एक फेस का थिम्बल दे देता है, यानी कि रेड इंडिकेट करता है फेस को, तो फेस का दे दिया है, ये दोनों को थिम्बल लगा दिया है। अभी क्या करना है दोस्तों, देखिए हम लोग का जो डोर स्विच होता है, डोर स्विच कुछ इस तरह से होती है, और डोर स्विच में देखिए दो, दो टर्मिनल है। ठीक है, ठीक है, तो दो टर्मिनल में दो थिम्बल दे देंगे। दोस्तों और एक बात बता दें, हम लोगों को जो ये डोर स्विच होता है दोस्तों, ये डोर स्विच सीरीज में लगा हुआ होता है। ठीक है, सीरीज में लगा हुआ होता है दोस्तों, हम लोग का डोर स्विच होता है जो हम लोगों का ये सीरीज में लगा हुआ होता है। तो सीरीज में इस तरह से दो रेड वायर आपको ले लेनी है थिम्बल का साथ में। ठीक है, ठीक है दोस्तों, और इसको क्या करना है, इसमें देखिए दो टर्मिनल है, तो दो टर्मिनल में दो थिम्बल दे देना है। तो कुछ इस तरह से दे देते हैं, देखिए ये इधर में एक पिन लग गया है, इस तरह से दे दिया है, और इधर में जो है इस तरह से एक पिन दे देना है। देखिए दो टर्मिनल था तो दो टर्मिनल में दो थिम्बल दे दिया है, ठीक है। अभी इसको करते हैं साइड, इसमें भी थिम्बल लगा, लगा दिया है। अभी बचा है क्या है, ओवरलोड बचा है दोस्तों, ठीक है। तो ओवरलोड में दोस्तों ध्यान रखिए, ओवरलोड में हम लोगों का जो न्यूट्रल सप्लाई है, न्यूट्रल सप्लाई हम लोग का ओवरलोड में आएगा। तो एक न्यूट्रल मतलब कि ये ब्लैक वायर इंडिकेट करते हैं न्यूट्रल को, तो न्यूट्रल ले लिया है और इसमें एक थिम्बल इस तरह से लगा देते हैं, ठीक है, लगा दिया है। अभी शुरू करेंगे दोस्तों इसका कनेक्शन। और जो ये बल्ब होल्डर है, बल्ब होल्डर में तो एक फेस आएगा और एक न्यूट्रल आएगा, ठीक है दोस्तों, इस तरह से आप लगा लेंगे, ठीक है। और अभी करते हैं इसका वायरिंग कनेक्शन। तो हम लोगों का जो कंप्रेसर है, कंप्रेसर को चलाने के लिए ये रिले ओवरलोड की जरूरत होती है दोस्तों, ठीक है, रिले ओवरलोड है तो ये रिले ओवरलोड कंप्रेसर में लगाएंगे दोस्तों। कहाँ लगाएंगे दोस्तों, थोड़ा देख लीजिए, थोड़ा जूम करके देता, दे-, दिखा देता है दोस्तों। देखिए हम लोग का कंप्रेसर में तीन टर्मिनल आते हैं दोस्तों, एक होता है कॉमन, एक रनिंग, एक स्टार्टिंग, ठीक है दोस्तों। इसका पूरा मैं बोलता है सी एस आर, यानी कि कॉमन रनिंग स्टार्टिंग, ठीक है दोस्तों। तो ऊपर वाला जो टर्मिनल होता है ना दोस्तों, ए वाला, इस ए होता है कॉमन, कॉमन, कॉमन टर्मिनल। तो कॉमन टर्मिनल में हम लोग का क्या लगेगा, कॉमन टर्मिनल में हम लोग का जो ओवरलोड है, ओवरलोड आ जाएगा हम लोग का कॉमन टर्मिनल, यानी कि ये देखिए ये जो, ये जो टर्मिनल है इसमें लग जाएगा हम लोग का ओवरलोड। तो इस तरह से हम लोग का ओवरलोड कुछ इस तरह से लगा देते हैं। देखिए लगा दिया ऊपर का टर्मिनल, अभी दिखा देते हैं और कितना टर्मिनल बचा है, दो टर्मिनल बचा है, ठीक है दोस्तों। ऊपर का टर्मिनल तो ओवरलोड लगा दिया, अभी दो टर्मिनल बचा है। तो ये दो टर्मिनल में देखिए हम लोग का जो ये रिले है, रिले रिले का देखिए दो टर्मिनल है, तो दो टर्मिनल ये जो हम लोगों का कंप्रेसर का जो दो टर्मिनल बचा है इसमें आ जाएगा। तो देखिए ये हम लोगों का ये कुछ इस तरह से, कुछ इस तरह से आ जाएगा। देख लिया रिले लग गया है, रि-, रिले ओवरलोड लग गया है, कंप्रेसर अभी चलेगा, ठीक है दोस्तों। यानी कि कंप्रेसर में रिले ओवरलोड के थ्रू सप्लाई जाएगा, ठीक। अभी क्या करेंगे दोस्तों, अभी दूसरा कंपोनेंट का कनेक्शन करेंगे। तो सबसे पहले क्या करेंगे दोस्तों, ये थर्मोस्टेट से दो जो फेस आता है दोस्तों, सबसे पहले एक फेस को क्या करेंगे, ये रिले में, रिले में जो फे, फेस आता है दोस्तों, इसके साथ इसको कनेक्ट कर देंगे। देखिए कुछ इस तरह से कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। इसको इस तरह से कनेक्ट करने के बाद दोस्तों ये जो दूसरा फेस है, ठीक है दोस्तों, दूसरा जो फेस, फेस है इसको क्या करेंगे, इसका साथ में एक इस तरह से वायर कनेक्ट कर लेते हैं, फेस का वायर। तो इसको इस तरह से एक फेस का वायर कनेक्ट कर लेते हैं और इसका दूसरा सिरा को देखिए, इसका दूसरा सिरा को क्या करेंगे, ये जो डोर स्विच है ना दोस्तों, डोर स्विच में किसी भी एक, एक में दे देते हैं, ठीक है, एक में दे दिया है। और दोस्तों देखिए ये जो डोर स्विच का दूसरा जो फेस, फे, एक टर्मिनल बचा है फेस का, वो क्या करेंगे, ये जो बल्ब होल्डर है, बल्ब होल्डर का ये जो फेस वाली बल्ब होल्डर का जो है न्यूट्रल है और फेस है, तो फेस में लगा देंगे।
यहाँ तक समझ में आ गया कि नहीं, देखिए दोस्तों यहाँ तक समझ में आया फेस का कनेक्शन, ठीक है। अभी दोस्तों क्या करेंगे, इसमें जो है मेन फेस देना बाकी है, तो मेन फेस कहाँ में देंगे दोस्तों, तो देखिए मेन फेस आपको देना है ये वाला यहाँ में, जहाँ में ये थर्मोस्टेट का एक सिरा और ये रिले का जो एक सिरा है, यहाँ में मेन फेस दे देना है दोस्तों। देखिए ये मेन लीड है, मेन लीड का फेस, तो यहाँ में मेन लीड का फेस दे देना है कुछ इस तरह से। देखिए कुछ इस तरह से मेन फेस यहाँ में दे देना है, ठीक है, दे दिया है। और single door fridge में और कई जगह में फेस नहीं जाएगा दोस्तों, देख, देख लीजिए अच्छे से देख लीजिए, और कोई जगह में सिंग फेस नहीं जाएगा, इसमें इसमें फेस आएगा। देखिए देख लिया है। अभी करते हैं इसका न्यूट्रल कनेक्शन। दोस्तों न्यूट्रल कनेक्शन इसका सिंपल है, तो न्यूट्रल कनेक्शन करने के लिए हम इस तरह से एक न्यूट्रल वायर ले लेते हैं, ठीक है। और ये क्या करेंगे, ये जो बल्ब होल्डर के एक न्यूट्रल है ना दोस्तों, ये बल्ब होल्डर का ये न्यूट्रल इसमें कनेक्ट कर लेते हैं एक, ठीक है। और ये जो न्यूट्रल है, ये न्यूट्रल क्या करेंगे, ये जो ओवरलोड है वो एल पी है जहाँ ऊपर में हम लोग लगाया था, तो ये ओवरलोड में दे देना है कुछ इस तरह से, देखिएगा। और ये जो मेन सप्लाई का, अ, न्यूट्रल है, मेन सप्लाई का न्यूट्रल, ये हमें ये जब ये जो ओवरलोड जोड़ा है और ये जो बल्ब होल्डर का एक वायर जोड़ा है इसमें दे देना है, ठीक है, कुछ इस तरह से देखिए दे दिया है। अभी क्या करना है, क्या करेंगे दोस्तों, ये जो बल्ब है बल्ब को बल्ब होल्डर में लगा देते हैं, देखिए, ठीक है। अभी इसका पूरा कनेक्शन जो है हो गया है, ठीक है। अभी इसका पूरा कनेक्शन जो है कंप्लीट हो गया है, देख लीजिए दोस्तों। अभी क्या करते हैं दोस्तों, इसको टेस्टिंग करेंगे। तो, तो दोस्तों यह में टेस्टिंग बोर्ड है और टेस्टिंग बोर्ड अभी क्या करेंगे इसका, और मेन सप्लाई को इसमें लगाते हैं दोस्तों। देखिए मेन सप्लाई में, मेन सप्लाई को कुछ इस तरह से इसमें, इसमें लगा देते हैं, देख लीजिए आप, ठीक है। करेंगे ऑन तो देखिए स्टार्ट होएगा कंप्रेसर, देख लीजिए कंप्रेसर स्टार्ट हो गया है। अभी देख, अब अभी साउंड भी सुना देता है आपको, देखिए अभी देख लीजिए दोस्तों कंप्रेसर जो स्टार्ट हो गया है। अभी इसमें देखिए प्रेशर फेंकता है ये, देखिए ऐसे हाथ देता है, डिस्चार्ज लाइन है, डिस्चार्ज लाइन से प्रेशर फेंकता है। और दोस्तों इस टाइम हम लोग का जो, अ, ये डोर है, डोर, अ, खुला है तो ल-, लाइट जलता है। तो ये डोर को जब हम लोग बंद करेंगे ना, देखिए ये डोर स्विच को जब हम लोग दबाएंगे तो लाइट ऑफ होएगा। देख, देखिए आप, ये देखिए डोर स्विच को यहाँ से छोड़ते हैं फिर ये ऑन हो जाएगा। देखिए ये इस टाइम डोर बंद होएगा, ये देखिए डोर बंद है ये, ठीक है दोस्तों। इस तरह से है सिंगल डोर का पूरा कंप्लीट वायरिंग दोस्तों। दोस्तों आप सीख लेंगे ना एक बार, हम वीडियो बनाने का मकसद रहेगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ दोस्तों लाइक कर देना है और चैनल में नया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में।